तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए सेशन के पहले वीडियो में। आज से आप लोगों का स्टार्ट हो रहा है 10th class का नया सेशन, जो कि 2023 से लेकर 24 तक का है। यानी कि जितने भी स्टूडेंट जो अभी-अभी 10th class में आए हुए हैं और उनका एग्ज़ाम 2024 में होने वाला है, सभी स्टूडेंट पूरे उत्साह के साथ, फुल्ली एनर्जी के साथ इस Gyapan academy के प्लेटफॉर्म के साथ जुड़ जाइए, क्योंकि इस प्लेटफॉर्म, इस चैनल के माध्यम से आप लोगों की 10th class की तैयारी एकदम ज़बरदस्त तरीके से करवाई जाएगी। ऑल सब्जेक्ट, चाहे साइंस हो, एसएसटी हो, मैथ हो, उर्दू हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, ऑल सब्जेक्ट की तैयारी एकदम ज़बरदस्त और मस्त तरीके से करवाई जाएगी। इसीलिए पूरे एक्साइटमेंट के साथ, पूरे उत्साह के साथ, फुल्ली एनर्जी के साथ जुड़ जाइए और दूसरों को भी जोड़ दीजिए। It means आप लोग शेयर कर दीजिए जितना ज़्यादा हो सके, ताकि सभी स्टूडेंट को पता चल जाए कि 10th class का नया सेशन स्टार्ट हो चुका है और वो पूरे उत्साह के साथ इस Gyapan academy के प्लेटफॉर्म के साथ जुड़ जाए और अपनी तैयारी एकदम ज़बरदस्त तरीके से करके अपना रिजल्ट जो है ना टॉप ऑफ the best लाए और अपने एरिया के टॉप ऑफ the best बन सके। तो जुड़ जाइए, आज से आप लोग का स्टार्ट हो रहा है फाइनली 10th class का नया सेशन, न्यू बैच आप बोल सकते हैं, ठीक है। और आप लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट भी आ रहा था कि सबसे पहले उर्दू को स्टार्ट कीजिए। सो फाइनली ये नए सेशन की शुरुआत उर्दू से ही हो रही है, यानी कि आज के इस वीडियो में हम लोग 10th class के उर्दू का चैप्टर नंबर 1 पढ़ेंगे। लेकिन हाँ, सबसे पहले मतलब पढ़ाने से पहले मैं आप लोग को टोटल फुल स्ट्रेटजी बता दूंगी, पूरा प्लानिंग बता दूंगी कि 10th class के उर्दू में कितनी बुक पढ़नी है, कौन-कौन सी बुक पढ़नी है, टोटल कितने चैप्टर है, कितने खंडों में बांटा गया है, ये पूरा प्लानिंग आप लोग को पता रहना चाहिए। प्लानिंग अच्छा रहेगा तो उस पर वर्क भी आप लोग अच्छा कर पाएंगे। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझ लेते हैं कि 10th class में आज के इस वीडियो में हम लोग उर्दू पढ़ने वाले हैं ना, तो उर्दू में कितने बुक पढ़ने हैं, कौन कौन से बुक पढ़ने हैं, ये हर एक चीज़। तो देखिए 10th class में टोटल 2 उर्दू का बुक पढ़ना है। कितने बुक? 2 बुक हैं। एक बुक का नाम है दरख्शा और दूसरे बुक का नाम है रोशनी। ये पहला बुक है और ये दूसरा बुक है। ये दो बुक आप लोगों का 10th class के उर्दू में पढ़ना है, दो उर्दू का बुक है, ठीक है, दो किताब। अब इन दोनों में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कौन है, महत्वपूर्ण, तो समझिए इसमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है दरख्शा का बुक, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। मतलब कि दरख्शा के बुक से 80% क्वेश्चन पूछता है, 100% में से 80% यानी कि 80% क्वेश्चन उर्दू के दरख्शा के किताब से पूछा जाता है। तो बताइए तो उर्दू का कौन सा बुक इम्पॉर्टेंट आप लोगों के लिए? उर्दू का दरख्शा का बुक जो है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, क्योंकि इसमें से 80% क्वेश्चन पूछता है आप लोगों के एग्जाम में, और बचा 20% वो रोशनी के बुक से पूछा जाता है, इससे 20%। तो आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट उर्दू का दरख्शा का बुक है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग उर्दू का दरख्शा का बुक का ही फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। तो दोनों इंपॉर्टेंट है। अब ऐसा नहीं है कि ये, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो इसको छोड़ दिए, रोशनी का बुक नहीं पढ़ेंगे, इसको भी पढ़ना आप लोगों के लिए ज़रूरी है, क्योंकि इससे 20% क्वेश्चन तो पूछता है ना, पूछता है इससे भी है, लेकिन इससे ज़्यादा पूछता है और इससे कम पूछता है, तो दोनों पढ़ना आप लोगों के लिए ज़रूरी है। तो दरख्शा पहले मैं आप लोग को पढ़ा दूंगी, उसके बाद से रोशनी भी एक एक करके आप लोगों को टोटल चैप्टर इसका भी कंप्लीट करा दूंगी, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग दरख्शा का बुक पढ़ने वाले हैं। दोनों बुक का मैं आप लोगों को इमेज दिखा दे रही हूँ। ये रहा दरख्शा का बुक का इमेज और ये रहा रोशनी के बुक का इमेज, दोनों तरफ आप लोगों को दिखाई दे दिया होगा। तो ये दो बुक पढ़ना था। सबसे पहले हम लोग दरख्शा का बुक, इसमें जो है ना, अब मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ, जो दरख्शा का बुक है उसमें टोटल 38 चैप्टर है। कितने चैप्टर? 38, अड़तीस चैप्टर है। और इन अड़तीस, थर्टी एट चैप्टर में से पहला एक, पहला जो चैप्टर है, आप बोल सकते हैं एक चैप्टर, तो एक चैप्टर जो है ना वो हमद दे दिया है। मतलब हमद कहते हैं अल्लाह ताला की तारीफ़ करना, ठीक है। वो मैं आप लोग को बताऊंगी हमद किसे कहते हैं। आज की इस वीडियो में फर्स्ट ही चैप्टर पढ़ने वाले हैं तो मैं आप लोग को बता दूंगी। तो 38 चैप्टर में से एक चैप्टर जो है ना वो हमद है, ठीक है, और बचा 37 चैप्टर यानी कि 37 चैप्टर। तो 37 चैप्टर को दो खंडों में बांट दिया गया है, एक हिस्सा है नस्र और एक है हिस्सा है शायरी। हिस्सा नस्र कहते हैं उस हिस्से को, उस कैटेगरी को जिसमें आम बोलचाल की तरह चैप्टर लिखा गया हो। मतलब जिस तरह हम लोग नॉर्मली बातचीत करते हैं ना, अगर उस तरह चैप्टर लिखा जाए, जैसे कि कहानी हो गया, आम बोलचाल की तरह लिखा जाता है, हम लोग बातचीत करते हैं उसी तरह तो कहानी लिखा जाता है ना। मजमून यानी कि निबंध भी उसी तरह लिखा जाता है, दास्तान भी उसी तरह लिखा जाता है, इंटरव्यू उसी तरह लिखा जाता है। जिस तरह हम लोग नॉर्मली बातचीत करते हैं, इंटरव्यू लिया जाता है ना, तो उसको बस लिख दो तो वो हो गया इंटरव्यू, ठीक है। तो ये सारा चीज़ क्या हो जाएगा, हिस्से नस्र में चला जाएगा। हिस्से नस्र में आम बोलचाल की तरह लिखा गया चैप्टर को रखा जाता है, ठीक है। और एक है हिस्सा शायरी। हिस्सा शायरी उस हिस्से को कहते हैं जिस हिस्से में वैसे चैप्टर रखे जाते हैं जो शायरी के अंदाज में लिखे गए हों, जैसे कि नज़्म कविता हो गया, शेर व शायरी के अंदाज में लिखी जाती है, गज़ल हो गया, मरसिया हो गया, तो ये सब क्या है जो शायरी के अंदाज में लिखे जाते हैं उनको रखा जाता है इसे शायरी के अंतर्गत। तो जो 37 चैप्टर है उसको दो हिस्सों में बांटा गया है, एक हिस्सा है नस्र और एक हिस्सा है शायरी। तो हिस्सा नस्र में टोटल 15 चैप्टर है, याद रखिएगा। हिस्सा नस्र में कितने चैप्टर है? टोटल 15 चैप्टर, 15 चैप्टर। और हिस्सा शायरी में कितने चैप्टर? तो हिस्सा शायरी में 37 में से 15 निकाल दिया जाएगा तो बचेगा 22, यानी कि हिस्सा शायरी में टोटल 22, 22 चैप्टर है। तो ये टोटल टोटल मिलाकर 38 तो हो जा रहा है ना। 38 में से एक जो चैप्टर है वो हमद है, बचा हिस्से नस्र और हिस्से शायरी। तो हिस्से नस्र में 15, तो 15 एक 16 हो गया, और उसके बाद से हिस्से शायरी में 22 है, तो 16 और 22 कितना हो गया, 38। टोटल मिलाकर 38 हो जा रहा है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर आप लोगों के पास बुक होगा दरख्शा का तो आप लोग गिन भी सकते हैं टोटल चैप्टर और काउंट करके आप लोग देख लीजिएगा, टोटल 38 चैप्टर है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग फर्स्ट चैप्टर पढ़ने वाले हैं जिसका नाम क्या है, Hamd Khudaye Azojal. फर्स्ट चैप्टर है हमद, उसी को पढ़ने वाले हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और फटाफट फर्स्ट चैप्टर को कंप्लीट करते हैं। और उसके बाद से ध्यान से पहले एक और बात मेरा सुन लीजिए।
आज के इस वीडियो में हम लोग फर्स्ट चैप्टर तो कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद से इसका जो नेक्स्ट वीडियो होगा ना वो चैप्टर टू मैं आप लोगों को नहीं पढ़ाऊंगी इसके नेक्स्ट वीडियो में, बल्कि इसी चैप्टर यानी कि फर्स्ट चैप्टर का ही क्वेश्चन आंसर कराऊंगी, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों, मतलब क्वेश्चन आंसर भी होगा और ऑब्जेक्टिव भी करा दूंगी। और तब उसका जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें मैं आप लोगों को चैप्टर टू पढ़ाऊंगी। मतलब आप लोगों का ये जो सेशन चलेगा ये किस तरह चलेगा, सबसे पहले चैप्टर कंप्लीट करो और उसके बाद से उसके नेक्स्ट वीडियो में, अगले वीडियो में उसी चैप्टर का जो आप लोग चैप्टर पढ़े हैं उसका क्वेश्चन आंसर और ऑब्जेक्टिव करो और तब उसका अगला चैप्टर पढ़ना है। तब चैप्टर टू स्टार्ट होगा। चैप्टर टू पढ़ लेने के बाद फिर उसका क्वेश्चन आंसर और ऑब्जेक्टिव करना है, फिर चैप्टर थ्री स्टार्ट होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग फर्स्ट चैप्टर पढ़ते हैं, Hamd Khudaye Azojal. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैं बोर्ड पर लंबा चौड़ा लिख दी हूँ और उतना भी लंबा चौड़ा नहीं लिखी हूँ, शॉर्टकट है, ज़्यादा आप लोगों को डिटेल्स नहीं पढ़ना है। सबसे पहले समझिए कि हमद किसे कहते हैं, क्योंकि फर्स्ट चैप्टर जो है वो हमद है। हमद कहते हैं अल्लाह ताला की तारीफ़ करने को, यानी कि वैसी नज़्म, नज़्म का मतलब कविता, पोएम, यानी कि वैसी नज़्म जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की जाती है, उस तरह की नज़्म, उस तरह की कविता को कहते हैं हम लोग हमद। ठीक है, मतलब हमद में, हमद क्या है, एक तरह का कविता है। जिस तरह नॉर्मली आप लोग कविता पढ़ते हैं, नज़्म वगैरह पढ़ते हैं, उसी तरह नज़्म है, लेकिन जिस नज़्म में अल्लाह ताला की तारीफ़ हो, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़, उस नज़्म को कहा जाता है हमद। तो उसी तरह ये जो है ना फर्स्ट चैप्टर हमद है, जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की गई है। और किसी भी चीज़ की शुरुआत अल्लाह ताला का नाम लेकर ही करना चाहिए। ऐसे शुद्ध हिंदी में बोलूँ तो शुभ शुभ होता है, ठीक है। तो <laughs> अल्लाह ताला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हम लोग किसी भी चीज़ की शुरुआत करते हैं तो बिस्मिल्लाह पढ़ते ही हैं। तो उसी तरह इस किताब की जब शुरुआत की गई है ना तो अल्लाह ताला की तारीफ़ करके की गई है, यानी कि हमद से की गई है, ठीक है। Hamd Khudaye Azojal चैप्टर का नाम है। अज़ोजल का मतलब होता है इज़्ज़त और बड़ाई वाला, मर्तबे वाला, अज़मत वाला, यानी कि Hamd Khudaye Azojal मतलब उस खुदा की तारीफ़ जो इज़्ज़त और बड़ाई वाला है, जो मर्तबे वाला है, उस खुदा की तारीफ़ की गई है इस चैप्टर में। तो सबसे पहले इस चैप्टर को पढ़ने से पहले हम लोग इस चैप्टर के राइटर जो इस हमद को लिखे हैं उनके बारे में आप लोगों को जानना ज़रूरी है, क्योंकि एग्ज़ाम में तो क्वेश्चन पूछता है और मतलब चैप्टर और राइटर में दोनों से बात करूँ तो ज़्यादातर राइटर से ही क्वेश्चन पूछता है। राइटर यानी कि लेखक को उर्दू में कहा जाता है मुसन्निफ़, याद रखिएगा, क्या कहते हैं, मुसन्निफ़, ठीक है। तो अगर बात करूँ चैप्टर राइटर से, तो चैप्टर से तो आप बोल सकते हैं फोर्टी परसेंट क्वेश्चन पूछता है और सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन यानी कि साठ प्रतिशत क्वेश्चन राइटर से पूछता है। तो दोनों इम्पॉर्टेंट है, चैप्टर भी पढ़ना और राइटर के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया रहता है उस सभी चीज़ों को भी पढ़ना आप लोगों के लिए ज़रूरी है। तो इस चैप्टर के जो राइटर हैं, मुसन्निफ़, वो है shabnam kamali. आप बोल सकते हैं इस चैप्टर के जो शायर हैं वो shabnam kamali है। देखिए, मुसन्निफ़ और शायर एक नहीं होता है। मुसन्निफ़ का मतलब होता है लेखक, मतलब जो तहरीर करता है, लिखता है। लेकिन शायर कहते हैं शेर व शायरी लिखने वाले को। तो एक तरह से ये क्या है, हमद नज़्म है, और नज़्म तो शायरी के अंतर्गत आता है। यानी कि ये जो नज़्म है इसके शायर लिखने वाले हैं shabnam kamali. तो अगर क्वेश्चन पूछ दे कि Hamd Khudaye Azojal के मुसन्निफ़ कौन है, तो भी shabnam kamali ही होगा। लेखक कौन है, shabnam kamali. या फिर अगर ऐसे पूछ दे कि Hamd Khudaye Azojal के शायर कौन है, तो शायर भी तो है shabnam kamali, क्योंकि इस नज़्म को किसने लिखा है, shabnam kamali ने लिखा है। तो दोनों जिस तरह से भी पूछे आप लोगों को shabnam kamali लगाना है। तो सबसे पहले हम लोग shabnam kamali के बारे में पढ़ लेते हैं। इनका असल नाम यानी कि रियल नेम है मुस्तफ़ा रज़ा। तखल्लुस, तखल्लुस किसे कहते हैं बता दे रही हूँ मैं आप लोगों को। तखल्लुस कहते हैं वैसे नाम को जो शायर लोग होते हैं ना, शायर हजरात जो शेर व शायरी लिखते हैं, तो यानी कि वैसे नाम जो शायर अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में यूज़ करता है, उस नाम को कहते हैं हम लोग तखल्लुस। तो shabnam kamali शायर हैं और ये अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में कौन सा नाम यूज़ करते हैं, तो शबनम यूज़ करते हैं। यानी कि शबनम क्या हो गया, तखल्लुस हो गया। shabnam kamali का तखल्लुस क्या है, शबनम। और इनका रियल नेम मुस्तफ़ा रज़ा है, भले ये shabnam kamali के नाम से मशहूर हो गए। और इनका ताल्लुक जो है ना रियासत बिहार से है, यानी कि बिहार राज्य से है। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछ दिया था कि shabnam kamali का ताल्लुक किस रियासत से है, ऑप्शन में दिया था बिहार, टिक कर देना है आप लोगों को अगर आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे तो। सारा पॉइंट बताते चल रही हूँ कि किस किस तरह से क्वेश्चन पूछता है। ये भी क्वेश्चन पूछ दिया था कि shabnam kamali का असल नाम क्या है, ऑप्शन में दिया था मुस्तफ़ा रज़ा, उसको आप लोगों को टिक करना होगा अगर आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दे तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनकी पैदाइश हुई थी बाईस जुलाई उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी को ज़िला सीतामढ़ी के पोखरेरा में, ठीक है। इनके कुछ शेरी मजमुआ का नाम दिया गया है आप लोगों के बुक में। शेरी मजमुआ कहते हैं शेर व शायरी के किताब को, मजमुआ मतलब किताब, और शायरी लिखा हुआ है आगे, यानी कि शायरी मजमुआ, शेर व शायरी का किताब, ठीक है। तो कुछ शेर व शायरी का किताब जैसे कि मैं लिख दी हूँ, याद रखिएगा। अनवार अकीदत, रियाज़ अकीदत, ज़याए अकीदत, फ़िरदौस अकीदत, सोबाए अकीदत। ये आप बोल सकते हैं दो नंबर में क्वेश्चन पूछ सकता है, नहीं तो तीन नंबर में, कि shabnam kamali के कुछ शायरी मजमुए, कुछ नहीं तीन शायरी मजमुए का नाम पूछ सकता है कि shabnam kamali के तीन शायरी मजमुआ का नाम बताइए, इसमें से किसी तीन का नाम बता दीजिएगा। एक है अनवार अकीदत, अनवार अकीदत, दूसरा है रियाज़ अकीदत, तीसरा है ज़याए अकीदत, चौथा है फ़िरदौस अकीदत और पाँचवा है सोबाए अकीदत। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, Hamd Khudaye Azojal इस चैप्टर को हम लोग पढ़ते हैं। अभी तक तो हम लोग shabnam kamali के बारे में सारा डिटेल्स कंप्लीट किए, अभी तक हम लोग shabnam kamali के बारे में पढ़ रहे थे। अब हम लोग चैप्टर स्टार्ट करेंगे, मतलब इस हमद के प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका मैं तशरीह करूंगी।
ठीक है, जो कि shabnam kamali के द्वारा लिखा गया है। तो चलिए देखते हैं कि कितने खूबसूरत अंदाज में shabnam kamali इस हमद को लिखे हैं और इस हमद में अल्लाह ताला की कितनी खूबसूरत अंदाज में तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की है, कितना मतलब उनके मर्तबे और उनकी अज़मत को कितने अच्छे तरीके से बयान की है। चलिए मैं आप लोग को पढ़कर और तशरीह करके बताती हूँ। देखिए, स्टार्टिंग में shabnam kamali लिखे हैं कि खालिक़ दो जहाँ है तू इस दे ज़ुल जलाल है, यकता है तेरी ज़ात पाक आली वो बेमिसाल है। क्या खूबसूरत अंदाज में लिखे हैं shabnam kamali. अच्छा, बहुत सारे लोग shabnam kamali को औरत मानते हैं। जी नहीं, shabnam kamali औरत नहीं है बल्कि ये मेल है, ठीक है, याद रखिएगा। तो इस Hamd Khudaye Azojal के पहले लाइन में shabnam kamali बोल रहे हैं कि खालिक़ दो जहां है तू, यानी कि ए खुदा तू इस दो जहां का खालिक है, मतलब इस पूरी दुनिया को बनाने वाला सिर्फ और सिर्फ तू है। तू इस ज़ुल जलाल है, यानी कि तू मर्तबे वाला है, तू अज़मत वाला है। यकता है तेरी ज़ात पाक, यानी कि तेरी ज़ात पाक एक है, तू आली भी है और तू बेमिसाल भी है। तेरे ही बाब फैज़ से मिलता है दो जहां को रिज़्क, सबकी हयात मौत का मौला तुझे ख्याल है। क्या बात है, कितना अच्छे तरीके से लिखे हैं shabnam kamali. बोल रहे हैं कि तेरे ही बाब फैज़ से, यानी कि या खुदा तेरे ही करम से मिलता है दो जहां को रिज़्क, मतलब इस पूरी दुनिया को तेरे ही करम से रिज़्क मिलता है, मतलब कि रोज़ी रोटी मिलती है। इस दुनिया में जितने भी लोग हैं सभी लोगों को रोज़ी रोटी तेरे ही करम से मिलता है। सबकी हयात मौत का मौले मौला तुझे ख्याल है, यानी कि सबकी ज़िंदगी और मौत का ए खुदा तुझे ही ख्याल है, किसको ज़िंदा करना है किसको मार देना है, इस सभी चीज़ों का निर्णय डिसीज़न तू ही लेता है। ठीक है, अगर तू चाहे तो किसी को मार भी सकता है और तू चाहे तो किसी मरे हुए इंसान को ज़िंदा भी कर सकता है। सबकी हयात मौत का मौला तुझे ख्याल है। कुदरत ख़ास का तेरी अक्स है बज़्म कायनात, कौन व मकाम जलवगर तेरा ही एक जमाल है। यहाँ पर बोला जा रहा है, shabnam kamali बोल रहे हैं कि ए खुदा इस पूरी कायनात में तेरे ही कुदरत का अक्स है, मतलब इस पूरे कायनात का खालिक कौन है, इस पूरी दुनिया को बनाने वाला तू है। और इसीलिए इस दुनिया में जहाँ पर भी देखो तेरा ही अक्स दिखाई देता है, तेरे ही तेरा ही झलक दिखाई देता है, तेरे ही कुदरत का झलक दिखाई देता है। कौन वो मकाम जलवगर तेरा ही एक जमाल है, मतलब जहाँ पर भी देखो तेरा ही जलवा तेरा ही जमाल दिखाई देता है। और आप लोग सोचिए ना, इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें बनाई गई हैं जो खुदा ने बनाई है, कितने अच्छे तरीके से लिंक किया है, क्या खूबसूरत तरीके से बनाया है। मतलब पेड़ पौधे जानवर हम सभी इंसान जितने भी हैं सब खुदा का बनाया हुआ है और कितने अच्छे तरीके से लिंक किया गया है कि हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं, ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू छोड़ते हैं। तो पेड़ पौधे क्या करते हैं, वो ऑक्सीजन छोड़ते हैं O2 और CO2 लेते हैं। तो कितने अच्छे तरीके से लिंक किया गया है सभी चीज़ों को। मतलब इस दुनिया में जितने भी अजूबे चीज़ होते हैं, जो भी आप बोल सकते हैं खूबसूरत चीज़ है, सिर्फ खूबसूरत ही नहीं, मतलब जितनी भी चीज़ें बनाई गई हैं सभी चीज़ों का मतलब चारों तरफ देखो तो खुदा का ही करिश्मा, खुदा का ही जलवा जमाल दिखाई देता है और वही यहाँ पर बोला जा रहा है। कायम है तेरे हुक्म से आज भी नज़्म ज़िंदगी, तेरे सिवा कहीं मिले तो ये ज़िंदगी महाल है। बोला जा रहा है कि ऐ खुदा तेरे ही हुक्म से आज भी ये ज़िंदगी कायम है। इस दुनिया में जितने भी लोग हैं जो अपनी ज़िंदगी को जी पा रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ किसके हुक्म से? तेरे ही हुक्म से। अगर तू चाह दे तो अभी के अभी, आज ही के आज इस पूरी ज़िंदगी को छीन सकता है। जितने भी लोग अपनी ज़िंदगी को जी रहे हैं एक झटके में तो सबको ख़त्म कर सकता है, सबको मार सकता है एक ही बार में, लेकिन तेरे ही हुक्म से ये ज़िंदगी कायम है जो कि हम अपनी ज़िंदगी को जी रहे हैं। तेरे सिवा कहीं मिले तो ये ज़िंदगी महाल है, तेरे सिवा ये ज़िंदगी मुमकिन ही नहीं। साहब अक्ल व फ़हम को नाज है तेरी ज़ात पर, नाम से तेरे दो जहां वाकिफ़ हाल व काल है। बोल रहे हैं कि इस दो जहां में जितने भी लोग हैं नाम से तेरे तो वाकिफ़ है, तो सभी लोग अल्लाह ताला का नाम जानते हैं, खुदा का नाम जानते हैं। इस दुनिया में जितने भी लोग हैं कौन नहीं जानता खुदा का नाम, सभी लोग जानते हैं, लेकिन उसके मर्तबे को सिर्फ और सिर्फ साहब अक्ल व फ़हम ही समझ सकता है, क्योंकि वो शिक्षित है, वो पढ़ा लिखा है, खुदा की नाजिल की हुई किताब को वो पढ़ सकता है, कुरान शरीफ, हदीस वगैरह वो पढ़ा है और खुदा के मर्तबे को वो जानता है, और इसीलिए साहब अक्ल व फ़हम को खुदा की ज़ात पर नाज है। ठीक है, आगे देखिए लिखा गया है, लाख बरस अगर कोई Hamd व सना तेरी करे, हो सके हक अदा तेरा मुमकिन नहीं महाल है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि अगर कोई इंसान है लाखों बरस तक, लाखों साल तक खुदा की Hamd व सना कर ले, यानी कि खुदा की तारीफ़ कर ले लाखों करोड़ों साल तक, लेकिन फिर भी वो खुदा का हक अदा नहीं कर सकता, मुमकिन ही नहीं है। लाखों करोड़ों साल तक भी अगर खुदा की तारीफ़ कर दी जाए फिर भी हम खुदा के हक़ को अदा नहीं कर सकते हैं। ज़ुल्मत दहर में हमें नूर सहर की है तलाश, लुत्फ़ व करम की एक नज़र मौला ये अर्ज़ हाल है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि ऐ खुदा, shabnam kamali बोल रहे हैं कि ऐ खुदा, ये ज़ुल्मत दहर में, इस अंधेरी दुनिया में तेरे ही नूर सहर की तलाश है, लुत्फ़ व करम की एक नज़र मौला ये अर्ज़ हाल है। ये तुझसे अर्ज़ है कि इस अंधेरी दुनिया में भी तू करम कर दे, एक नज़र इधर भी दौड़ा दे, मकसद नेक में सदा कर दे हमें तू कामयाब, तेरे हुजूर ख़ास में अपना यही सवाल है। बोल रहे हैं कि तुझसे मेरा यही सवाल है, मैं तुझसे यही मांगना चाहता हूँ कि तू मेरे मकसद नेक में, यानी कि मेरे नेक, मेरा जो नेक मकसद है, जो मैं बनना चाहता हूँ, मैं जो मेरा नेक, आप बोल सकते हैं जो मेरा लक्ष्य है, जो मेरा मकसद है, उस मेरे नेक मकसद में ऐ खुदा तू मुझे कामयाब कर दे। शबनम बेनवा को भी दे दे उरूज़ बंदगी, फ़िक्र व तलब की राह में आज यह पायमाल है। ये लास्ट लाइन है। और देखिए लास्ट लाइन में shabnam kamali अपना तखल्लुस शबनम यूज़ किए हैं ना कि शबनम बेनवा को भी दे दे उरूज़ बंदगी, तो शबनम यूज़ किए हैं, तो इसी को कहते हैं हम लोग तखल्लुस, ठीक है। तो यहाँ पर तखल्लुस यूज़ हुआ है shabnam kamali का। तखल्लुस से पता चलता है कि किसका लिखा हुआ है, शबनम लिखा हुआ है यहाँ पर, शबनम बेनवा, तखल्लुस किसका है, शबनम का, यानी कि ये लिखा गया है shabnam kamali के द्वारा। तो इससे पता चलता है कि शेर व शायरी या फिर नज़्म कविता किसके द्वारा लिखा गया है। तखल्लुस यूज़ जब शायर करता है ना, जैसे कि मिर्ज़ा गालिब का है तखल्लुस गालिब, ठीक है, तो अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में गालिब यूज़ करेंगे, तो जो भी वो गज़ल लिखेंगे, नज़्म लिखेंगे, तो उसके लास्ट लाइन में आप लोग को गालिब दिखाई देगा, तो उससे पता चल जाएगा कि ये जो गज़ल है वो किसका है, गालिब का है। इसका लास्ट लाइन में आप लोग को शबनम दिखाई दिया, यानी कि इससे पता चल गया कि ये जो नज़्म है, ये यानी कि ये जो hamd है ये किसके द्वारा लिखा गया है, shabnam kamali के द्वारा लिखा गया है। तो देखिए लास्ट लाइन में बोल रहे हैं shabnam kamali, अपने आप को बोल रहे हैं कि शबनम बेनवा को भी दे दे उरूज़ बंदगी, यानी कि ये जो shabnam kamali है या खुदा, ये खामोश है, इसकी भी ज़िंदगी को तू तरक्की की ज़िंदगी दे दे। मेरा जो नेक मकसद है, मेरे नेक मकसद में ऐ खुदा तू मुझे कामयाब कर दे, मैं जो भी, मेरा जो भी लक्ष्य है मैं वहाँ तक पहुँच सकूँ, मैं उस लक्ष्य को, मैं उस मकसद को पा सकूँ, और मैं हमेशा तेरे दर पर सर झुकाए रखूँ, फ़िक्र व तलब की राह में आ जाए। बस तुझसे यही अर्ज़ है, तुझसे यही मांगना चाहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी को तू तरक्की की ज़िंदगी कर दे, मैं नेक मकसद में कामयाब हो जाऊँ और मैं इसी तरह तेरी हम्द व सना करते रहूँ, तेरे दर पर हमेशा सर झुकाए रखूँ। और यहाँ पर जो है ना ये लास्ट लाइन था, यहाँ पर हो गया आप लोगों का ये hamd कंप्लीट और चैप्टर भी कंप्लीट। आई होप आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में लिखकर पूछ सकते हैं। कमेंट किस लिए बनाया गया है, अपने अंदर की दाखिली जज्बात को ज़ाहिर करने के लिए लिख कर। तो आप लोग लिख कर अपने दाखिली जज्बात को ज़रूर ज़ाहिर करें। समझ में आया है तो लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ गई है, और नहीं समझ में आया है कहीं पर भी कोई किसी तरह का डाउट है, दिक्कत है तो भी लिख कर बता दे, उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में क्लियर कर दूंगी, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किए हैं तो शेयर कर दे, लाइक कर दे, और चैनल पर नया आए हुए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।